हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? देखिए आज हम आप लोगों के सामने लेके आए हैं class 9 NCERT मैथ का चैप्टर नंबर 11। चैप्टर का नेम है Surface areas And volumes, और इसमें आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन नंबर 1। ओके, तो आइए क्वेश्चन को रीड करते हैं। यहाँ हमने क्वेश्चन राइट कर रखा है, उसके बाद देखते हैं कि इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो देखिए बच्चों, diameter of the base of a cone is 10.5 centimeter and its slant height is 10 centimeter. Find its curve surface area. आपको पता है बच्चों कोन का शेप कैसे होता है। ये हो गया कोन का शेप, ओके, ये इसका बेस हो गया, और बेस का रेडियस डायमीटर दे रहा, not radius, डायमीटर ये हो गया। यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना दे रहा है, 10.5 सेंटीमीटर। ओके, और स्लैंट हाइट की बात कर रहा है, तो ये जो हाइट है इसको स्लैंट हाइट यानी एल से शो करते हैं। ओके, now solution के क्रम में देखिए सबसे पहले क्या दिया, diameter of the base of cone. Write करिए, diameter of the base of cone. This is how much, this is given 10.5 centimetre. Okay student, अब देखिए अब हम सबसे पहले क्या पता करेंगे, इसका रेडियस निकालेंगे। तो रेडियस निकालने के लिए आपको पता है कि डायमीटर का हाफ कर देते हैं। Radius of the base of cone अगर देखेंगे तो 10.5, this will be divided by 2, यानी ये हो जाएगा 5.25 सेंटीमीटर। ओके बच्चों, रेडियस पता चल गया। और इसके अलावा देखिए स्लैंट हाइट दिया रहा है, तो slant height of cone, slant height of cone इसको शो करते हैं एल से, और ये दिया हुआ how much, 10 centimetre. Okay बच्चों, और ये जो रेडियस है, रेडियस को शो करते हैं हम स्मॉल are से। Okay, now curve surface area पता करना है, तो आपको पता है बच्चों curve surface area of a cone, इसका फार्मूला आप लर्न कर लीजिए, ये होता है pi into R into L. तो आर और एल पता है, पाई की वैल्यू भी हमें पता है। पाई की वैल्यू हम यहाँ पे राइट करेंगे 22/7। आर की वैल्यू देखिए कितना दिया, 5.25, और एल दिया है बच्चों 10।
ओके, तो आइए सॉल्व करते हैं। 5.25 को 7 से अगर कैंसिल करेंगे तो देखिए पॉइंट सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, थ्री सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, यानी 7 से 5.25 को कैंसिल करके देखिए 0.75 आएगा। इस तरह से बच्चों हमारा जो आंसर हो जाएगा 22 ये हो गया, और 0.75 का 10 में मल्टीप्लाई कर दीजिए 7.5। अब 7.5 का आप 22 में मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। ओके, तो ये हो जाएगा, देखिए इस तरह से आप मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 165, 165 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर जो 1 रहा इसका आंसर हो गया। तो देखिए बच्चों क्वेश्चन में कोई डिफिकल्टी नहीं है, फार्मूला आपको अगर पता है, डायमीटर पता है तो हाफ करके रेडियस पता कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से हम बहुत आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इसी तरह से मैं सारे क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। आपसे बस यही मैं उम्मीद करता हूं कि लगातार मेरे वीडियो को वॉच करते रहिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 लेके। तो देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 हमने यहाँ राइट कर रखा है, find the total surface area of a cone if its slant height is 21 metre and diameter of its base is 24 metre. तो आइए पहले इसके डायग्राम को समझते हैं, उसके बाद इसका क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ओके बच्चों, तो डायग्राम देखिए इस तरह से है कुछ। पहले हमने एक कोन बना लिया यहाँ, ये कोन का शेप हो गया, और देखिए एक बार फिर से स्लैंट हाइट यानी एल, ये डिस्टेंस दिया हुआ। इसके अलावा डायमीटर, ये बेस का डायमीटर दिया हुआ है, ये है 24 मीटर। ओके स्टूडेंट, तो आइए सॉल्व करते हैं इसको, देखते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे निकलता है। तो सबसे पहले आपको पता है डायमीटर ऑफ बेस, ठीक है ना, diameter of base of cone, this is given how much, 24 metre. अब आपको क्या निकालना है, रेडियस। तो रेडियस इसका कैलकुलेशन करेंगे, आर बेस ऑफ कोन यानी आर इक्वल टू हो जाएगा, डी का हाफ होता है, 24 को डिवाइड बाई 2 कर देंगे और ये आ जाएगा 12 मीटर। क्लियर है बच्चों? इसी तरह slant height of the cone दिया हुआ है, राइट कर लीजिए, slant height of the cone, इसको स्मॉल एल से राइट करते हैं। This is given how much, 21 metre. Write कर लीजिए बच्चों, ये 21 मीटर दिया हुआ, ठीक है ना। अभी आपको क्या पता करना है, total surface area of cone. तो इसके लिए आपको मालूम है फार्मूला क्या यूज करेंगे, पाई आर एल प्लस आर। इसके पहले हमने कर्व सरफेस एरिया का फार्मूला लगाया था तो पाई आर एल था। अब ये टोटल सरफेस एरिया का फार्मूला जो होगा वो pi R L plus R हो जाएगा। तो देखिए बच्चों, पहले पाई की वैल्यू राइट कर लेते हैं, twenty two upon seven, R की वैल्यू कितनी है 12, फिर जो है ब्रैकेट में लिखिए एल की वैल्यू कितनी है 21, प्लस कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा। इस तरह से हमारा जो कैलकुलेशन आएगा ये 12 और 21 और 12 ऐड करिए हो जाएगा 33। तो बच्चों अगर इसका मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो वो 22 का 12 में पहले मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा। देखिए इस, इस तरह से जो है आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो ये आ जाएगा 264। फिर जो है उसका मल्टीप्लाई 33 में कर लेना है, 33 में मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री सिक्स जा एट्टीन, वन नाइनटीन, थ्री टू जा सिक्स, वन सेवन। फिर सेम नंबर यहाँ भी आ जाएगा, इसको भी ऐड करिए, two nine two eleven, nine seven sixteen one seventeen, eight seven one two. तो बच्चों इस तरह से ये हो जाएगा eight seven one two divided by seven. अब एट सेवन वन टू में सेवन का डिवीजन लेके देखते हैं, eight seven one two this will be divided by seven, तो सेवन वन जा सेवन हो जाएगा, यहाँ देखिए सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा, फिर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट आ जाएगा। ठीक है बच्चों, और इस तरह से फिर लास्ट में कितना है ये 2 है, तो यहाँ पे 2 उतार लीजिए, कितनी बार जाएगा सेवन फोर जा twenty eight, again four time, ये आ गया 4, पॉइंट लगाइए, जीरो बढ़ाइए, 5 टाइम जाएगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, अगेन फाइव, एक जीरो बढ़ सकता है, फिर लगभग सेवन टाइम चला गया। इस तरह बच्चों हमारा आंसर जो आ गया one two four four point five seven, one two four four point five seven metre square. ये हो गया इसका डिवीजन का पार्ट, यहाँ हमने कर दिया मल्टीप्लाई। तो सिंपल कैलकुलेशन है, फार्मूले पे जो है वैल्यू रखनी है, आपका आंसर बहुत आसानी से आ जाना है बच्चों। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर वन और टू देखिए, हमने जो एक्सरसाइज 11.1 था इसके वीडियो के Part 1 में हम दो क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, वन और टू। बाकी के क्वेश्चन को लिए वीडियो का पार्ट टू लेके आते हैं, तब तक आप लोग पेपर पर उठाइए, सॉल्व करते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।